Next is PERFECT TENSE। अब परफेक्ट जो है ना वो थोड़ा सा अलग है, लेकिन बहुत अमेजिंग है, बहुत इंटरेस्टिंग है। इसमें भी हमारे पास आ जाएगा PRESENT, PAST and FUTURE। बस हेल्पिंग वर्ब चेंज होंगे, बाकी सब सेम ही रहेगा। तो हमारे पास जो हमारा मेन फार्मूला है वो हमारा subject plus helping verb plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है, तो यहाँ पे जो हमारा ने, ने, ने से इंडिकेशन होता है, हमने देखा था जो हमारा पास्ट में सिंपल था ना, वहाँ पे भी हम ने यूज़ करते थे, मैंने खाना खाया, रमा ने गाना गाया। तो अब यहाँ पे ने आता है, तीनों में ने आता है, बस इंडिकेशन क्या है, था थी के साथ आता है। रा, रमा ने खाना खाया था, ओके, रमा ने गाना गाया था, तो यहाँ पे ने ने सब में आ रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पे ने लिख दिया। और यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म जो है वो कंपलसरी हो जाती है यूज़ करना, और ने। और प्रेजेंट में क्या है, अ, हा ही, मतलब जो हम, हमने देखा कॉन्टिन्यूस में, है, है, हूँ वगैरह वगैरह, यहाँ पे था थी और यहाँ पे गागी, बस ने। जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं आगे। उससे पहले ये हमारा क्या है, गोल्डन रूल है जो मैं याद करना। अब हेल्पिंग वर्ब सबके लिए अलग अलग है, क्या इसके लिए हेल्पिंग वर्ब जो हमारा, अ, प्रेजेंट के लिए that is has and have, has and have. और यहाँ पे जैसे हमने डिड यूज़ करते थे, बस हैज़ हैव की सेकंड फॉर्म हैड। और वहाँ पे तो पता है विल बी शैल भी यूज़ किया था ना, तो अब यहाँ पे will have shall have use करेंगे। एकदम हायरार्की में चल रहा है, पहले विल शैल था सिंपल में, कॉन्टिन्यूस में विल बी शैल बी आया, अब बी हैव में चेंज हो गया, मतलब चार लफ्ज़ थोड़ा सा और बढ़ गया, विल हैव शैल हैव, ठीक है। तो ये हमारा PERFECT TENSE हो गया। अब ये इसका, अ, गोल्डन रूल था। और उसके बाद देख लेते हैं आगे, अ, एग्जाम्पल से। तो सबसे पहले हैज़ हैव कहाँ पे यूज़ होता है, तो ही she it single person होगा तो हैज़ यूज़ होगा, he she it single person, उसके लिए हेल्पिंग वर्ब हैज़ यूज़ होगा, जैसे आई वी दे सबके साथ हैव यूज़ होगा, ठीक है, इनके साथ ही, अ, हैज़ यूज़ होता है। और शैल हैव का तो पता ही है, ये हमारा आई और वी के साथ यूज़ होता है, ठीक है। और ये हमारा रूल इसका परफेक्ट का, वर्ब की थर्ड फॉर्म याद रखना, यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है, बिल्कुल जैसे हमारे सिंपल पास्ट में वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ होती है। पिछला वाला याद करते रहेंगे तो अगला वाला अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। मैंने बोलता सिंपल सबसे मुश्किल है, बट अगर वो पकड़ पढ़ लिया ना, पकड़ लिया तो पूरा पता ही नहीं चलेगा कैसे खत्म हो गया, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब का पता चल गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म का पता चल गया, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट तो सब में होते ही हैं, ठीक है। अब लेट्स टेक एग्जांपल। अब मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, जैसे उसने अपना काम कर लिया है, ठीक है। तो he has done his work, he she single person का हैज़ आएगा, तो ही हैज़ डन, डू मतलब काम करना, कंप्लीट करना, तो डू की third form done, do did done, तो he has done his work. मैंने पहले बोला था uh, किसके लिए यूज़ होगा, हिज किसके लिए यूज़ होगा, ही के लिए, he has done his work. अपने लिए बोलूँगा तो I have done my work, ठीक है, यहीं पे लिख देता हूँ आई, आई के साथ क्या यूज़ होगा, हैव डन माई वर्क, ये होगा हमारा PRESENT का। पास्ट का, अब इसका था उसने अपना काम कर लिया है, ओके, मैंने अपना काम कर लिया है, ठीक है। अब पास्ट में तो मैंने अपना काम कर लिया था या उसने अपना काम कर लिया था, तो he had done his work. घर पे मम्मी पापा बता रहे हैं एक दूसरे को कि उसने अपना काम कर लिया है या he had done his work, simple है। या फिर हम आगे बोल सकते हैं अ, अगला टेंस क्या है, I had done my work, मैंने अपना काम कर लिया था, ठीक है, क्योंकि पापा से डांट पड़ गई तो बोलूँगा कि मैंने अपना काम पहले ही कर लिया था, ठीक है। यहाँ पे हमारा था या थे कुछ भी आएगा। देन लास्ट वाला फ्यूचर में क्या यूज़ करेंगे हम, सिंपल ही, ही के साथ क्या आएगा, विल हैव, तो ही विल हैव, बाकी सेम ही रहेगा, वर्ब की third form plus object, done his work, उसने अपना काम, he will have done his work, उसने अपना काम कर लिया होगा। उसने, ने भी आ रहा है ना, मैंने अपना काम कर लिया है, उस मैंने अपना काम कर लिया था, मैंने अपना काम कर लिया होगा, ने आ रहा है, मैं के साथ ने, इसलिए। लास्ट है आई शैल हैव, देख एस्टिमेट टाइम बता रहा है कि हाँ इस टाइम पे मतलब मैंने जो है वो अपना काम कर लिया होगा, I shall have done my work, ठीक है। तो ये किसमें आ गया, गागी में, गागी मतलब ये हमारा फ्यूचर में चला गया। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ये हमारा है PRESENT, ये हमारा पास्ट, ये हमारा फ्यूचर। ये तो पता ही आई भी किसी का यूज़ करना, तो ये बार बार मेंशन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब एक एग्जांपल और लेते हैं, फिर नेगेटिव और InterrogativE की तरफ जाते हैं। अब खाने की बात करते हैं या फिर गाय की बात करते हैं, तो, अ, सिंपल हम खाने की बात करते हैं। तो सीता का नाम लेते हैं इस बार, सीता। अब Sita he she single person में आ रहे तो उसके साथ हैज़ लगेगा, तो सीता हैज़ कुक्ड, ठीक है, खाने की बात करें, Sita has cooked, third form cooked the meal, कि सीता ने खाना बना लिया है, है PRESENT। सीता ने खाना बना लिया था उस टाइम पे, तो Sita had cooked the meal, ठीक है, और फ्यूचर में गए तो Sita will have cooked the meal. मैंने क्या बोला था, एक लाइन में हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म एक ही बार आती है, यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है, सेकंड नहीं आ रही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ने यूज़ हो रहा है, इसलिए ये सब जो है वो हमारे थर्ड फॉर्म में ही आ रहे हैं, ठीक है। ने, सीता ने खाना बना लिया है, सीता ने खाना बना लिया था, सीता ने खाना बना लिया होगा, ठीक है। था थी के लिए यहाँ पे हमने वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ की है, ठीक है। समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है तो भी इसका रूल याद रखो और चेंज कैसे करना वो याद रखो, दैट्स इनफ, ठीक है। ये हो गया। अब हम एक एक करके इसका नेगेटिव और Interrogative देख लेते हैं। पहले बताया मैंने नेगेटिव के लिए क्या करना है, सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब को नहीं छेड़ना है, जस्ट इसके बाद नॉट लगा देना है जाकर, और Interrogative के लिए इन दोनों को इंटरचेंज कर देना है, ठीक है, नेगेटिव और Interrogative को। तो क्या है, यहाँ पे अगेन लिख देता हूँ नेगेटिव और Interrogative. Interrogative यानी क्वेश्चन पूछना। तो नेगेटिव के लिए क्या करना है, सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट लगा देना है, और यहाँ पे हमने हेल्पिंग वर्ब पहले लिख देना और सब्जेक्ट बाद में लिख देना, बाकी सेंटेंस जैसा है वैसा फ्रेम कर देना है, ठीक है। हमारा हेल्पिंग वर्ब है तो ठीक है। अब देख लेते हैं कुछ एग्जांपल्स, ठीक है। अब सबसे पहले मैं PRESENT की एग्जांपल ले रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं काउ की एग्जांपल लूँगा। Cow has grazed the grass, गाय ने घास चर ली है। अब गाय ने घास नहीं चरी है तो क्या बोलूँगा, तो cow has, he she it single person है ना, तो काउ भी सिंगल है, ठीक है, इसलिए हैज़ यूज़ हो रहा है, या फिर इट, इट में आई है इसलिए काउ के लिए यूज़ हो रहा है। तो cow has not grazed the grass. और Interrogative के लिए सिंपल इन दोनों को चेंज कर दो, तो has cow grazed the grass, और नेगेटिव के लिए has cow not grazed the grass. तो ये सब हमारे PRESENT के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा है यूज़ हो रहा है, तो ये हमारा PRESENT होगा। मैंने क्या बोला, गाय ने घास चर ली है, गाय ने घास नहीं चरी है, क्या गाय ने घास चरी है, क्या गाय ने घास नहीं चरी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारा ये जो है वो क्वेश्चन मार्क आएगा, ठीक है। ये हमारे सिंपल, ये हो गया हमारे चार एग्जाम्पल PRESENT के। देखते हैं पास्ट और फ्यूचर के। सिंपल क्या रहेगा, हमारा पास्ट है ना, तो यहाँ पे था आ जाएगा, था, थी या फिर थे, जो भी है, तो ये हमारा पास्ट हो जाएगा, ठीक है। तो काउ हैड, अब यहाँ पे he she single person matter नहीं करता, यहाँ पे सिर्फ हैड यूज़ होता है। सेकंड फॉर्म हैज़ या हैव दोनों की हैड ही होती है। यहाँ पे सेकंड फॉर्म क्या आ जाएगी, हैड। तो cow had grazed the grass, cow had not grazed the grass, had cow grazed the grass, had cow not grazed the grass. Indications क्या हैं, था, थी वगैरह। तो यहाँ पे जो हमारा हैड नॉट है वो कहाँ पे यूज़ हो रहा है, इन दोनों के बाद, और इन दोनों को इंटरचेंज करने के बाद क्या हो रहा है, हमारा interrogative बन रहा है, ठीक है। हैड काउ, हैड काउ वैसे। अब जो याद रखना है वो क्या है, था थी के साथ पास्ट। क्या, सॉरी, तो गाय ने घास चर लिया, गाय ने घास चर ली थी, क्या गाय ने घास नहीं चरी थी, क्या गाय ने घास चरी थी, क्या गाय ने घास नहीं चरी थी, ठीक है। तो ये होगा हमारा पास्ट। फ्यूचर देख लेते हैं। तो लास्ट इज, अब गाय की एग्जांपल छोड़ के प्रभा की एग्जांपल लेते हैं। तो प्रभा गाना, प्रभा ने गाना गाया होगा, तो प्रभा, प्रभा के साथ विल आएगा, तो Prabha will have sing sang sung, sing sang sung, oh sorry, हमने पास्ट में वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ की ना, तो तब हम सैंग यूज़ करेंगे, वर्ब की सेकंड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म संग होती है। तो Prabha will have sung the song, वो हमने यूज़ किया है सिंपल पास्ट में, उनको अब ध्यान में आया वो थर्ड फॉर्म थी। तो Prabha will have sung the song. अब इसी का यूज़ करेंगे नेगेटिव, तो प्रभा विल नॉट, इन दोनों के बाद Prabha will not have sung the song. और एक चीज़ मैंने और बताई कि हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट आता है, वो नहीं, पहले दो लफ्ज़ों के बाद नॉट आता है, याद रखना। आगे इसका interrogative, विल प्रभा, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना सब क्लियर होता जाएगा, ठीक है। Will Prabha have sung the song और will Prabha have not sung the song, ठीक है। Will Prabha had not sung the song. तो क्या बोला मैंने यहाँ पे, ये चारों जो है वो गा गी लग रहा है, तो इसलिए ये हमारे फ्यूचर है, ठीक है। तो Prabha will have sung the song, Prabha ने गाना गाया होगा, प्रभा ने गाना नहीं गाया होगा, Prabha will not have sung the song. क्या प्रभा ने गाना गाया होगा, will Prabha have sung the song, यहाँ पे हैज़ नहीं आएगा, वहाँ पे हैव आएगा, ठीक है, याद रखना। Will Prabha have not sung the song, क्या प्रभा ने गाना नहीं गाया होगा, ठीक है। That's all about perfect tense. Perfect में हमारा प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर तीनों हो गया, तीनों का रूल एक जैसा है, बस हेल्पिंग वर्ब चेंज होता है। और इंडिकेशंस क्या है, नॉट हमेशा पहले दो लफ्ज़ों के बाद लगता है।
Sorry, will Prabha not have आएगा, सो सॉरी, पहले दो लफ्ज़ों के बाद ही नॉट आएगा हमेशा, ठीक है। और InterrogativEnglish के लिए इन दोनों को चेंज कर देते हैं। नेगेटिव और InterrogativEnglish बहुत ईजी है, बस सिंपल का थोड़ा सा डिफरेंट है, डू डज डिड का यूज़ करके, ठीक है। वापस बता दिया मैंने, तो याद रखना। ये इसका रूल हो गया, हैज़ हैव PRESENT में, हैड PAST में, और फ्यूचर में विल हैव शैल हैव, ठीक है। ये होगा हमारा PERFECT TENSE।